भक्तो हर महीने में दो बार चतुर्थी पढ़ती है एक बार पूरिमा के बाद और दूसरी अमावस्या के बाद दूनों चतुर्थी का नाम अलग-अलग है। सितंबर माह में तेरा तारी को संकस्टी चतुर्थी पढ़ रही है इस दिन समस्य दुखो का निवारण करने वाले संकट मोचन विग्न हर्ता भगवान गड़िस की पूजा का विसेश महत्व है। तो आईए जानते हैं संकस्टी चतुर्थी पूजा कासु मूरत चंद्रोदय का समय चतुर्थी दिती कब सुरू कब समाप्द मगर उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें। और अगर मेरे चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। संकस्टी चतुर्थी 13 सितंबर दिन मंगलवार को है। चंद्रोदय 20 बच के 32 मिनट पे चतुर्थी तिती का प्रारम 13 सितंबर को 10 बच के 37 मिनट से और समाप्दी 14 सितंबर को 10 बच के 25 मिनट पर। महात्यो संकस्टी चतुर्थी का व्रत सुर्योदय से प्रारम होता है और सुर्यास्त के बाद चंद्रदर्सन से समाप्थ हो जाता है। इस समय विग्न हर्ता भगवान गड़ेश की उपासना करने से घर के सभी नकारात्मक प्रभावन नस्ठ हो जाते हैं और सकारात्मक उ संतान प्राप्ती के लिए भी या व्रत उत्तम है। संकस्टी चतुर्थी पूजा की विधी आज के दिन सुबा उठकर इसनान करने के बाद व्रत का संकल्प लेना चाहिए। गड़ेश भगवान की पूरी विधी विधान से पूजा अर्चना करें। उन्हें तिल, जी की आर्थी जरूर पड़े। रात में चान निकलने से पहले गड़ेश भगवान की फिर से पूजा करें। चंदरोदे के बाद दुग्द से चंदरदे को अर्ध दे कर पूजन करें। और फिर फलाहार ग्रहड करें। संकस्टी चतुर्थी के दिन भगवान गड़ेश ने सिर्जी से कहा तो वो भी तयार हो गएं। लेकिन समस्या या थी कि वहाँ कोई तीसरा व्यक्ती नहीं था जो हार जीत का निर्ने कर सके। माता पार्वती ने अपनी सक्ती से एक बाला की मुर्ती बनाई और उसमें प्रान प्रतिस्ठा कर दी। फिर उन्होंने कहा कि त भगवान सीव को हरा दिया। माता पार्वती ने उस बालक से खेल कर निर्ने जाना चाहा तो उसने भगवान सीव को विजई बता दिया। इससे माता पार्वती नराज हो गई। उन्होंने गुस्से में बालक को स्राब दे दिया। जिससे लड़का लंगडा हो गया। विधी पूर्वक संकस्टी चतुर्ती का व्रत करना।